पूरा जो सिलेबस है वो क्या है, कौन कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जो cbse ने 2024 के लिए डिलीट कर दिए हैं, हटा दिए हैं, कौन कौन से इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं, कौन कौन से इंपॉर्टेंट चैप्टर्स अब रहे ही नहीं जो पहले थे लेकिन अब नहीं रहे। सो हे बच्चा party, welcome back to your channel. मैं हूं तुम्हारा मेंटर विशाल सर और तुम सभी का स्वागत है एक बहुत ही इंटरेक्टिव धमाकेदार सेशन में जिसमें हम आज बहुत कुछ सीखने वाले हैं। भाई आज तुमको मैं बताने वाला हूं कि आखिरकार class 10 का साइंस का पूरा जो सिलेबस है वो क्या है, कौन कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जो cbse ने 2024 के लिए डिलीट कर दिए हैं, हटा दिए हैं, कौन कौन से इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं, कौन कौन से इंपॉर्टेंट चैप्टर्स अब रहे ही नहीं जो पहले थे लेकिन अब नहीं रहे। तो ये सारा कुछ हम डील करेंगे। लेकिन पहले भाई ये मैं उम्मीद करता हूं कि तुम लोग नए नहीं हो इस चैनल पे पहले से, और अगर नए हो तो क्या कर रहे हो, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो, वाई चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि यहां पे देखो मैं तुम लोगों के लिए लगातार लेकर आ रहा हूं काफी सारे जो गाइडेंस हैं वो सब चीजें दे रहा हूं। और ये देखो कल ही मैंने तुम लोगों के लिए अपलोड कर दिया है class 10 का इंग्लिश का इंपॉर्टेंट जो सिलेबस है ना पार्ट, वो दे दिया है, जिसमें कि तुमको क्या पढ़ना है, ग्रामर से क्या हट गया क्या नहीं हटा, वो सारा कुछ तुमको इसके अंदर में मिल जाएगा। तो मेक श्योर करो कि भाई चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, और साथ ही साथ में अगर पहली बार हमारे चैनल में आए हो तो जल्दी से चैनल के साथ जुड़ जाओ। अब यहां पे देखो मैंने क्या देखा है प्रीवियस कई सालों में। पहले तो मैं ये उम्मीद कर रहा हूं कि तुम लोग, क्योंकि कुछ दिनों से, ठीक है, class 10 का अटेंड क्लास कुछ अटेंड कर चुके होगे अपने स्कूल के अंदर में, तो I hope कि तुम लोगों को काफी कुछ समझ में आ चुका होगा। लेकिन फिर भी मैंने अपने प्रीवियस पास्ट कई सालों के एक्सपीरियंस को बेसिस पे मैं कह रहा हूं ये बात कि यार मैंने देखा है कि बहुत सारे बच्चों को पता ही नहीं होता है कि किन चैप्टर्स को cbse ने रिमूव कर दिया, कहां रखा नहीं रखा। वैसे भी 30% जो सिलेबस रिडक्शन हुआ है ना वो तुम लोगों को पता होना चाहिए, वरना तुम भारी मुसीबत में आ सकते हो। और भारी मुसीबत कहां हो सकती है स्पेशली क्योंकि बहुत सारे जो बच्चे होते हैं वो अपने सीनियर बड़े भाई बहन जो होते हैं, सीनियर्स जो होते हैं, उनसे बुक्स ले लेते हैं, ncert बुक्स ले लेते हैं और उसी को कंटिन्यूएशन में पढ़ते हैं, तो उनको पता ही नहीं रहता है कि यार पर्टिकुलर कौन सा एक्सरसाइज, कौन सा चैप्टर, कौन सा चीज, कौन सा टॉपिक हटा दिया। तो 30% सिलेबस रिडक्शन यहां पे cbse ने किया पड़ा हुआ है और वो तुम लोगों के ऊपर में लागू है। मैं विथ सारी चीजें, मैं एक एक चीज एक्सप्लेन कर दूंगा और पीडीएफ फॉर्म में तुमको वो आ, सारा चीज भी दे दूंगा जिसको तुम खुद डाउनलोड कर सकते हो। तो ऐसी चीजों को पाने के लिए क्या करना है, कुछ नहीं करना है, बस चैनल के साथ में जुड़ जाओ, ठीक है। अब यहां पे देखो एक बात बोल रहा हूं यार, मेरा सीधा सा फंडा है, अगर तुम किसी चीज को पढ़ रहे हो तो बहुत अच्छे से पढ़ो, नहीं तो सेशन एंड तक में बच्चे पूछते हैं सर सिलेबस कोई बता दो यार, मुझसे भी पूछते हैं सर बता दो। तो यहां पे वो कौन कौन से डिलीटेड या Reduced Syllabus हैं, टॉपिक्स हैं, चैप्टर्स हैं, ये हमें जानना चाहिए और जान पता हुआ होना चाहिए। तो मैं बिना देरी किए हुए सीधा यहां तुमको लेके आ जा रहा हूं। अब यहां देखो भैया, यहां ये है तुम्हारा का पूरा का पूरा जो कोर्स है ना साइंस का, वो यहां पे तुमको दिख रहा है। अभी मैं तुमको एक पीडीएफ भी दिखाऊंगा जो खुद मैंने तुम लोगों के लिए बनाया है और तुमको ऐसे ऐसे नोट्स, ऐसे ऐसे चीजें मैं तुमको टाइम टू टाइम देता रहूंगा, ठीक है। तो यहां पे ये जो तुम्हारा साइंस का जो तुम्हारा पूरा खाका है वो कितने यूनिट्स में बटा हुआ है, 5 यूनिट्स, ठीक है। इन 5 यूनिट्स में बटा हुआ है और जिसमें भाई टोटल हमारे मार्क्स हो जाते हैं 80, 20 नंबर जो है वो तुम्हारे हैं इंटरनल के, टोटल हो जा रहा है 100, ठीक है। लेकिन इसमें से कौन सा ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन सा यूनिट, तो यहां पे तुम अगर खुद देख पा रहे हो तो यूनिट वन नंबर 1 और 2 केमिकल सब्सटेंसेस और दूसरा वर्ल्ड ऑफ लिविंग, ये 25-25 मार्क्स के क्वेश्चंस इसी से आने वाले हैं, तो तुम खुद से समझ जाओ। और वहीं अगर हम बात करते हैं सबसे कम मार्क्स आने वाले, तो यो वो है यूनिट नंबर 5, जिसमें नेचुरल रिसोर्सेस है, सिर्फ 5 नंबर के क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। देन, uh, यूनिट नंबर 3 है नेचुरल फिनोमिना, जिससे 12 नंबर के क्वेश्चंस आते हैं। और चौ-, uh, चौथा यूनिट जो है वो इफेक्ट्स ऑफ करंट है, जिसमें 13 नंबर के क्वेश्चंस आते हैं। खैर ये तो बात हो गई यूनिट्स की, और मैंने तुमको बाइफर्केट करके बता दिया और तुमको एक अंदाजा भी मिल गया होगा किन किन यूनिट्स पे हमें फोकस ज्यादा रखना है। लेकिन अभी हमारा मकसद पूरा नहीं हुआ जो हमें जानना है। ये देखो भाई, ये चीज मैं अभी तुमको बताने वाला हूं, और इस चीज को मैं तुम्हें बताऊं उससे पहले मैं तुमको और एक चीज भी दिखाने वाला हूं। ये देखो मैं तुमको लेकर आ रहा हूं, ये रहा वो पीडीएफ जो मैं तुमको दे दूंगा, ठीक है, इसको तुम देख लेना। ये तुम्हारा लेटेस्ट जो डिलीटेड सिलेबस है, सिलेबस भी देखो ऐसा नहीं हुआ कि बहुत सारे चैप्टर जो हैं वो पूरा का पूरा रिमूव हो गए, सिर्फ कुछ पोर्शन को भी रिमूव किया है cbse ने। अब वो क्यों रिमूव किया है कि भाई वो अभी के अकॉर्डिंग 30% सिलेबस रिडक्शन उन टॉपिक्स को, उन चैप्टर्स को रिमूव किया गया जो ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं थे cbse के अकॉर्डिंग, ठीक है। अब वो मेरे अकॉर्डिंग हो सकते हैं इंपॉर्टेंट, तुम्हारे अकॉर्डिंग भी हो सकते हैं, लेकिन cbse के अकॉर्डिंग वो इंपॉर्टेंट नहीं थे। तो यहां पे देखो कौन किसमें किसमें कोई रिडक्शन नहीं हुआ, वो मैं तुमको यहां मोटे तौर पे दिखा दूंगा, और उस चीज के अंदर में क्या-क्या रिमूव हुआ वो भी मैं तुमको दिखा दूंगा। तो पहले यहां पर आते हैं चैप्टर नंबर 1 में। तो चैप्टर नंबर 1 की जब हम बात करते हैं, ठीक है, ये देखो चैप्टर नंबर 1 है केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशंस। तो इसमें तुम्हारा कोई भी रिडक्शन नहीं हुआ है, एज यूजुअल तुम पूरा का पूरा तुमको पढ़ना है, और बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है केमिकल इक्वेशंस, रिएक्शंस, इस बैलेंस, अ, बैलेंस करने का इक्वेशंस को, इस टाइप के क्वेश्चंस बहुत आते हैं, तो इस पे तुम्हें फोकस रखना है। देन सेकंड चैप्टर है एसिड बेसिस एंड सॉल्ट्स, इसमें भी कोई रिडक्शन नहीं हुआ है। चैप्टर नंबर 3 है metals and non metals, no reduction at all. Chapter number 4 है कार्बन एंड इट्स कंपाउंड, ये है तुम्हारा नो रिडक्शन, मतलब शुरू के 4 चैप्टर्स में तुम्हारा कुछ भी रिडक्शन नहीं हुआ है, तुमको पूरा का पूरा इंटैक्ट पढ़ना है। अब बात आता है चैप्टर नंबर 5 का, जो कि है पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स, और यहां तुम देख सकते हो ये चैप्टर जो है डिलीटेड है, यानी कि ये नहीं आने वाला, इसमें तुमको कुछ नहीं पढ़ना है। अब वो क्या नहीं पढ़ना है, जल्दी से जरा सा यहां आ जाओ। ये देखो यहां पे मैंने बाइफर्केट करके तुमको बता दिया है, ये 4 पार्ट्स है ना, 1 2 3 4, इस 4 के अंदर में सब कुछ है, समझ जाओ। और चाहो तो तुम स्क्रीनशॉट ले ले सकते हो, मैं एकदम आउट ऑफ स्क्रीन हो चुका हूं, ठीक है, मेरा हाथ दिख रहा था मैंने वो भी हटा दिया। तो यहां से तुम पूरा ले लो इसका स्क्रीनशॉट, ठीक है, और इसके बाद में तुम यहां देख सकते हो। अब यहां पे देखो पीरियोडिक क्लासिफिकेशन जो चैप्टर है फुल चैप्टर डिलीट हुआ है, और इसके अंदर में जितना भी था वो सारा का सारा टॉपिक्स डिलीट हो गया। अब यहां पे मैंने टॉपिक्स के बारे में जिक्र क्यों किया यार, जब तुम साइंस आप 10th में हो ना, बोर्ड में हो या 12th में जब जाओगे तो एक बात का ध्यान रखना, सिर्फ चैप्टर के एक्सरसाइजेज मतलब लास्ट वाले क्वेश्चंस ही नहीं आते हैं, वैल्यू जो एडिट क्वेश्चंस होते हैं ना, जो बॉक्स के अंदर में तुमको लेसन के अंदर मिल जाएंगे, उससे भी cbse क्वेश्चन पूछती है। और इस बार तो कहानियां लगे, कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस हैं, केस बेस्ड क्वेश्चंस हैं, मतलब कॉन्सेप्चुअल बेस्ड क्वेश्चंस हैं, तो तुमको ये सब पे ध्यान रखना है। इसीलिए मैंने ये अलग से करके तुमको दे दिया। तो यहां पे ये जितना जो देख रहे हो पीरियोडिक क्लासिफिकेशन का, वो फुल चैप्टर डिलीट है। अब आ जाओ यहां पर, अब हम चलते हैं थोड़ा सा आगे, ठीक है, चलो इसको ऊपर ले चलते हैं। अब आ जाते हैं हम चैप्टर नंबर सिक्स पे। चैप्टर नंबर सिक्स है हमारा लाइफ प्रोसेसेस, नो रिडक्शन, कोई रिडक्शन नहीं हुआ है, कोई घटा नहीं है। चैप्टर नंबर सेवन है कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, मैं तुम लोगों को बता दूं, नो रिडक्शन एट ऑल। इन सभी चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स क्लासेस मैं लूंगा, मैं तुमको बताऊंगा। चैप्टर नंबर एट है बहुत ही important chapter, no reduction, reproduction है ये चैप्टर का नाम, ठीक है, और इसमें भी कोई रिडक्शन नहीं हुआ है। अब यहां पे चैप्टर नंबर नाइन पर जब आते हो तुम, तो यहां पे ये चैप्टर दो मेन मेन टॉपिक से मिलकर के बना हुआ है। चैप्टर का नाम है हेरिडिटी एंड इवोल्यूशन, ठीक है। तो यहां से क्या हुआ, हेरिडिटी पार्ट अब बस रह गया है, मेरे ख्याल से ये पार्ट ही नाम ही रख देना चाहिए था, क्योंकि इवैल्यूएशन पार्ट जो है ना, वो कंप्लीट इवैल्यूएशन पार्ट जो है वो गायब हो चुका है। अब मैं फिर से तुमको अपने स्टैटिस्टिक्स में लेके जाता हूं भाई, डेटा में। अब यहां देखो, हेरिडिटी एंड इवोल्यूशन में से इवोल्यूशन का जो पार्ट था, जैसे कि basic concepts of evaluation, evolution and classification and evaluation should not be equated with progress, ये जितना कुछ था ना मेन मेन टॉपिक्स, ये सब मतलब कंप्लीट इवैल्यूएशन पार्ट जो है वो पूरा हट चुका है। अब आ जाते हैं फिर से वापस। अब यहां पे तुम्हारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है लाइट रिफ्लेक्शन एंड रिफ्लेक्शन। इस बार के बच्चों को भी यहां से इस टॉपिक से, इस लेसन से क्वेश्चंस आए थे। यहां से डेरिवेशंस को हटाया गया है। अब न्यूमेरिकल सोच करके कंफ्यूजन मत होना, बहुत सारे बच्चे न्यूमेरिकल्स और डेरिवेशन को एक चीज समझते हैं, तो वो वैसा नहीं है, डेरिवेटिव्स अलग चीज हो गया, ठीक है। तो यहां पे डेरिवेशंस को जो है वो रिमूव किया गया है। अब मैं एक बार फिर से तुमको लेके जाता हूं अपने पार्ट में। यहां पे देखो, आ, एक second, light and reflection, okay, यहां पे ये पार्ट नहीं है, ठीक है, कोई बात नहीं, यहां पे तुमको मैंने बता ही दिया, ठीक है। अब आ जाते हैं हम चैप्टर नंबर इलेवन की तरफ। चैप्टर नंबर इलेवन है ह्यूमन आई। ह्यूमन आई में अगर मोटे तौर पे मैं बताऊं तो एक टॉपिक को बेसिकली हटाया गया है यहां से, वो है colour of sun at sunrise and sunset. मतलब जब सनराइज होता है या सनसेट होता है तो उस समय सन का जो कलर होता है उसके ऊपर जुड़े हुए पहले क्वेश्चंस आया करते थे, तो वो चीज को हटा दिया गया है, ये चीज रिमूव्ड हो गया है। बाद बाकी ह्यूमन आई तुमको एज इट इज पढ़ना है, मैं तुमको एक बार ले जा करके दिखा देता हूं। ये देखो ह्यूमन आई में यहां पे क्या हुआ, application of scattering in explaining colour change of the sun at sunrise and sunset, ये जो पार्ट है यहां से ये चीज हट चुका है, ठीक है, तो ये हमें नहीं पढ़ना है। अब आ जाओ वापस नीचे। अब यहां पे जब आते हो तो नेक्स्ट चैप्टर नंबर ट्वेल्व है, एक सेकंड, चैप्टर नंबर 12 है इलेक्ट्रिसिटी। इलेक्ट्रिसिटी में कोई रिडक्शन नहीं हुआ है, मतलब पूरा का पूरा चैप्टर तुम्हें पढ़ना ही पढ़ना है। चैप्टर नंबर 13 पे बढ़ते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है again, magnetic effects of electric current. Magnetic effect of effects of electric current बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, यहां से क्वेश्चंस आते भी हैं, ठीक है, कुछ न्यूमेरिकल के भी क्वेश्चंस बनते हैं, कौन कौन से टॉपिक के इंपॉर्टेंट है वो मैं बाद में बता दूंगा। अब यहां पे देखो तीन टॉपिक्स को हटाया गया है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, इलेक्ट्रिक मोटर और इलेक्ट्रिक जनरेटर, ये तीन टॉपिक को हटाया गया है। एक बार फिर से दिखाने के लिए मैं तुमको अपने पार्ट में लेके चलता हूं। यहां पे देखो यही चीज यहां पे सब चीज हटा दिया गया, electric motor, electric electromagnetic induction जिसमें कि potential difference, induced current, Fleming's right hand rule, electric generator, ये सारा पार्ट जो है वो सारा का सारा चीज हट गया, ठीक है। अब आ जाओ वापस, अब चैप्टर नंबर 14 जो है सोर्सेज ऑफ एनर्जी, ये कंप्लीटली डिलीटेड चैप्टर है, तो इस पे हमें फोकस नहीं करना है, ठीक है। फिर भी अगर तुम देखना चाहो तो चलो मैं तुमको दिखा देता हूं। ये रहा फुल चैप्टर डिलीटेड, जिसमें कि डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ एनर्जी था, कन्वेंशनल एनर्जी, नॉन कन्वेंशनल एनर्जी वगैरह था, fossils, fuels, solar energy, biogas वगैरह, वो सारा चीज जो फुल चैप्टर है ये तुमको पढ़ना ही नहीं है। तो अगर पुराना बुक से पढ़ रहे हो तो इस चैप्टर को छोड़ देना, किसको, चैप्टर नंबर 14 को। अब चैप्टर नंबर 15 पे हम आते हैं जो कि है अवर एनवायरमेंट। अवर एनवायरमेंट में कोई रिडक्शन नहीं हुआ है, सॉरी अवर एनवायरमेंट में चैप्टर नंबर 15 में कोई रिडक्शन नहीं है, पूरा का पूरा पढ़ना है। और चैप्टर नंबर 16 जो है मैनेजमेंट ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज, ध्यान देना ये चैप्टर एग्जाम में इससे कोई क्वेश्चन नहीं आने वाला, वाइवा में आने वाला है। अब जो बच्चे वाइवा नहीं जानते हैं उनको मैं बता दूं कि प्रैक्टिकल जब होता है तो एक्सटर्नल या इंटरनल्स जो आते हैं, टीचर जो आते हैं, वो तुमको वाइवा प्रैक्टिकल के बाद में कुछ क्वेश्चंस पूछते हैं, ठीक है, बेस्ड ऑन तुम्हारे प्रैक्टिकल या जो भी चीज तुमको दिया गया है उसके ऊपर में वो कुछ ओरल, वाइवा का मतलब ये होता है ओरल, ओरल कुछ क्वेश्चंस पूछते हैं और उसके तुम्हारे जवाब देने की कैपेसिटी, तुम्हारे प्रैक्टिकल कॉपी वगैरह को देखते हुए तुमको मार्क्स भी दिया जाता है, ठीक है। तो यहां पे ये चैप्टर जो है ये सिर्फ वाइवा के लिए है, चैप्टर नंबर 16, ठीक है। और इसी के साथ में हो जा रहा है तुम्हारा खत्म। ये देखो चैप्टर नंबर 16 जो है मैनेजमेंट ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज, यहाँ पे लिखा हुआ है this chapter will not be assessed in the year end examination, it needs to be prepared only for internal assessment. तो मतलब हो गया टेंशन यहाँ पे खत्म। तो यही चीज है कि भैया अब यहां पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आता है। जब हमने अभी क्या देखा, हमने अभी देखा है, हमने क्या देखा भाई, हमने पढ़ा है अभी सिलेबस, ठीक है, Class 10 के सिलेबस को हमने जाना। और मैं एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूं, अगर तुम्हें सिलेबस सही नहीं पता तुम आलतू फालतू बुक पढ़ लोगे, स्पेशली अगर तुमने न्यू ncert बुक खरीदा है तब तो उसमें तुमको जो छठा है वो सब चीज छठा हुआ मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं कि भाई अपने बड़े सीनियर भाई बहन से लेते हैं, ठीक है, बोरो कर लेते हैं, वापस ले लेते हैं उनसे बुक्स और उसी को पढ़ते हैं, ठीक है, पुराने बुक से, इन शॉर्ट अगर मैं कहूं तो, तो उसके अंदर में तो सारे चैप्टर्स मिल जाएंगे ना, तो तुमको कौन कौन सा पढ़ना है या कौन कौन सा नहीं पढ़ना है वो हटा दिया। अब यहां पे एक बड़ा चीज आएगा, ब्लूप्रिंट और वेटेज, मतलब class 10 science का ब्लूप्रिंट क्या है और वेटेज क्या है, वो मैं अलग वीडियो बनाऊंगा एक छोटा सा, ठीक है। तो वीडियो को लाइक बनता है यहाँ पे यार, देखो तुम लोगों के लिए बहुत मेहनत है और तुम लोगों के लिए यहाँ पे मैंने चैनल जो है वो यहाँ पे प्लेलिस्ट भी क्रिएट कर दिया है इस चैनल के अंदर में, ठीक है। तो भाई यहाँ पे ये देखो class 10 का इंग्लिश का भी तुमको आ चुका है, और तुमको क्या क्या चाहिए बताते जाओ। क्लासेस ऑन हो चुका है, क्लास 9 वाले, 10 वाले, 11 वाले, 12 वाले, सबके लिए प्लेलिस्ट बना हुआ है। यहाँ सीधा प्लेलिस्ट में जाना और प्लेलिस्ट के अंदर में जाकर के तुम देखोगे class 10 2023-24, ठीक है। ये देखो class 10 2023-24, इसके अंदर में जो जो इंपॉर्टेंट वीडियोस आएंगे, सब्जेक्ट वीडियोस, नोट्स सब यहाँ मिलता जाएगा। और मैं एक सेपरेट भी प्लेलिस्ट बना दूंगा फॉर द सब्जेक्ट्स, ठीक है। Class 10 science 2023-24, class 10 English 2023-24, ठीक है। तो वो सब आना शुरू हो जाएगा। तो अभी के लिए जल्दी से वीडियो को लाइक करो, ठीक है, प्यार बरसाओ यार, और एकदम खुश हो जाओ, टेंशन नहीं लेना है, अच्छे से पढ़ना है, फोकस्ड होना है, ठीक है। मतलब नॉलेज रहेगा तो तुम जीत जाओगे, ठीक है। चलो अभी के लिए बस इतना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।